Cancellation of GST registration अगर आपने अप्लाई कर दिया है, जैसा कि मैंने फॉर्म्स आपको बताए हुए हैं, उस फॉर्म से रिलेटेड आपने Cancellation अगर अप्लाई कर दिया है GST registration के लिए, या फिर आपके मींस जो जुरिस्डिक्शन के Proper Officer हैं उन्होंने आपको खुद से Cancellation के लिए नोटिस दे दिया है, मींस आपका GST नाम से कैंसिल हो जाएगा, ऐसा नोटिस आपको रिसीव हुआ है, तो आप उसके बाद क्या कर सकते हैं। मींस अगर इसको लॉ की लैंग्वेज में देखा जाए तो इसके लिए वर्ड यूज होता है revocation, revocation of cancellation of GST registration. थोड़ा सा टिपिकल वर्ड है बट मैं आपको बहुत ही आसानी से समझाने की कोशिश करूंगा। इस वीडियो को देखने से पहले आप बाकी इस सीरीज की सारी वीडियो को देख के आए, जिससे आपको इस वीडियो को बहुत अच्छे से समझ में आएगा और सारी वीडियोस आपको इसी सेम यूट्यूब चैनल पे ही मिल जाएंगी और एक प्लेलिस्ट में मिल जाएगी जिसमें GST cancellation की पूरी सीरीज होगी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Tax4wealth। मैं रंजन आज आपका एक बार फिर से welcome करता हूं अपनी Cancellation की सीरीज के ऊपर। दोस्तों ये वीडियो इसलिए है कि Cancellation के लिए आपने अप्लाई किया था या फिर Proper Officer ने आपको नोटिस दिया है, आपकी कुछ ऐसी टर्म्स एंड कंडीशन जो आपने या फिर लॉ जो आपने फॉलो नहीं किया है GST का, जिसकी वजह से आपको नोटिस आए और आपने नोटिस का रिप्लाई भी नहीं दिया। ये बिल्कुल ही लास्ट स्टेज होता है जहाँ पे Cancellation of GST registration का एक नोटिस फॉर्म इशू होता है कि आपका GST आज से कैंसिल हो जाएगा या इस डेट से कैंसिल हो जाएगा, वो उस नोटिस में मेंशन होता है। उसके पहले की बहुत सारे स्टेप्स होते हैं जो Proper Officer आपको टाइम देते हैं। पहले नोटिस इशू होता है, फिर वो show cause notice issue करते हैं, फिर show cause notice के बाद आपका Cancellation का प्रोसेस आता है। मींस आपको कम से कम एटलीस्ट मैं बोलूँ तो दो बार तो टाइम देते ही देते हैं, फिफ्टीन फिफ्टीन डेज का या थर्टी डेज का, जैसा भी उस टर्म्स में होता है उस डेज का आपको टाइम देते हैं कि हाँ इतने दिन में आप रिप्लाई करिए। अगर आप रिप्लाई नहीं करते हैं फिर वो आपको Form GST Registration 19 में Cancellation इशू कर देते हैं कि हाँ आज से, मतलब उसमें नोटिस में डेट लिखी होती है कि इस डेट से आपका GST कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। जिस दिन नोटिस आता है, अगर आपको एक दो दिन में पता चल जाता है, वो भी प्रॉपर टाइम देते हैं आपको उसका भी, जिस दिन नोटिस इशू होता है फिफ्टीन डेज टाइम होता है उसमें, तो आपको क्या करना होता है, उस डेज के विद इन थर्टी डेज आपको अप्लाई करना होता है कि मैं इस Cancellation का रिवोकेशन करना चाहूँगा, मींस मैं इस Cancellation को वापस लेना चाहूँगा आप, या फिर इस Cancellation को स्टॉप कराना चाहूँगा। आपने Proper Officer ने नोटिस इशू किया है, मैं इस Cancellation को स्टॉप कराना चाहूँगा, इसके लिए फॉर्म आप यूज़ करेंगे Form GST Registration 21।
इसमें आपको सारी डिटेल्स बताने होंगे कि ये ये चीज़ें थी जो मैंने पहले ड्यूज़ में भर नहीं पाया था, जिसकी वजह से आपने नोटिस इशू कर दिया है, और वो सारी चीज़ें अब मैं अब भर चुका हूँ। मीन्स अगर मैं कहना चाहूँ तो रिवोकेशन से फाइलिंग करने से पहले आपको अपने बाकी जिस जिस गलती की वजह से, जिस गलती की वजह से आपका Cancellation नोटिस इशू हुआ था, उस गलती को आपको सुधारना होगा और फिर आपको Form GST Registration 21 आपको इशू करना होगा, मीन्स फाइल करना होगा, जिसमें ये सारी चीज़ें Proper Officer को आपको इंटीमेट करनी होगी कि प्लीज़, ऐसा कह सकते हैं रिक्वेस्ट के लिए कि प्लीज़ आप मेरा इस GST registration को कैंसिल ना करें, मेरी जो गलती थी, मेरी फाइलिंग या तो नहीं थी या फिर मेरे ड्यूज़ क्लियर नहीं थे, आपने मुझे नोटिस दिया, मैंने उसका रिप्लाई नहीं किया था, तो उन सारी चीज़ों को मैंने अब करेक्ट कर दिया है, अब आप मेरा Cancellation रोक दें। तो Proper Officer अगर सेटिस्फाई होते हैं तो वो आपको विद इन थर्टी डेज उस डेट के बाद से, जिस दिन आपने एप्लीकेशन अप्लाई करा उस डेट के बाद विद इन थर्टी डेज वो आपको एक फ्रेश फॉर्म इशू कर देंगे, मींस नोटिस भी कह सकते हैं आप उसे, एक फ्रेश नोटिस इशू करेंगे जिसमें आपके Cancellation का रिवोकेशन हो जाएगा। वो फॉर्म होगा Form GST Registration 22। जिस दिन आपने अप्लाई करा था उसके विद इन थर्टी डेज आपको ये मेंशन कर दिया जाएगा कि आपका Cancellation है वो रिवोक कर लिया गया है, आपने ये सारी चीज़ें आपने उसमें फिल करी थी कि आपने लाइबिलिटीज़ पूरी कर ली हैं, तो अब आप इसी सेम इफेक्टिव डेट से, मीन्स जब से आपका Cancellation का नोटिस इशू हुआ था उस दिन से आप अपना बिजनेस फिर से रन कर सकते हैं, मीन्स GST आपका कैंसिल नहीं होगा। तो दोस्तों ये थी Cancellation से रिलेटेड बातें कि हाँ आ, अगर आपको Cancellation स्टार्ट करना है, मींस Cancellation के आप खुद से ऑप्ट करना चाहते हैं, आपकी लाइबिलिटी आप समझ रहे हैं कि मेरी लाइबिलिटी कम हो गई है, मैं जो GST क्राइटेरिया में नहीं आती है, तो वो Cancellation के कैसे प्रोसीजर्स हो सकते हैं, Cancellation टर्म क्या होती है GST में, उस पूरी जानकारी को मैंने इस सीरीज़ में, पूरी सीरीज़ में कवर किया है, एक एक स्टेप बाय स्टेप कवर किया है कि आप Cancellation कैसे करा सकते हैं, अगर Proper Officer करता है तो वो कैसे करता है, क्या क्या टाइम लिमिट आपकी हो सकती है, वो सारी चीज़ों को मैंने पूरी सीरीज़ में लगभग चार से पाँच वीडियोज़ हैं उसमें कवर किया हुआ है। उस वीडियोज़ को पूरा देखें और स्टार्टिंग से देखेंगे तभी आपको ये आज की जो लास्ट वीडियो है इसमें समझ में आएगा। इसके बाद मैं कुछ और भी ऐसे कंटिन्यूअस सीरीज बनाऊंगा जिसमें प्रॉपर explanation के बाद आप क्या-क्या चीज़ें उसमें कर सकते हैं, वो भी चीज़ें आपको सेम यूट्यूब चैनल पे मिल जाएंगी। दोस्तों इससे पहले वाली वीडियोस को देखने के लिए आपको कहीं नहीं जाना है, सेम यूट्यूब चैनल पे ही आपको प्लेलिस्ट के रूप में मिल जाएंगी जिसमें Cancellation सीरीज का नाम होगा और आपको उसमें फर्स्ट से लेकर के लास्ट वीडियो सारी मिल जाएंगी। उस वीडियोस को देखें, कहीं भी डाउट आपको लगता है कि हाँ ऐसा मेरे साथ हुआ है या ऐसा किसी आपके रिलेटिव के साथ हुआ है, या फ्रेंड सर्कल में हुआ है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, जिससे हम आपको इमीडिएट जल्दी से जल्दी रिप्लाई देने का आपको आ, कोशिश करेंगे, जिसमें सारी आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स होगी वो सॉल्यूशन करने का करेंगे किसी भी तरीके से। आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। बाकी जितनी भी चीज़ें हैं GST से रिलेटेड, फाइनेंस से रिलेटेड, वो सारी चीज़ें हमारे इसी सेम यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल हैं। हम अमेज़ॉन फायर टीवी पे, एप्पल टीवी पे, एंड्रॉयड टीवी पे और जियो टीवी पे भी अवेलेबल हैं। आप हमें वहाँ भी देख सकते हैं। हमारा प्ले स्टोर पे ऐप भी है। Tax4wealth से जुड़े रहें और बाकी आने की सारी चीज़ें अपडेट आपको मिलती रहेंगी। थैंक्स।